Hello friends, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ। गुड मॉर्निंग, सुबह का टाइम है और मैं ए, मतलब इनको जाना है तो इनके लिए टिफ़िन बना रही हूँ। तो आज मैंने बनाया था आलू और भिंडी, देखिए आप लोग भी देख लीजिए। और आटा भी गूँथ लिया है। आटा गूँथ करके थोड़ी देर तक रख देती हूँ ना, फूल जाता है ना, उसके बाद रोटी अच्छी बन जाती है। और थोड़ा सा और आटा बाहर निकाल के दूसरे बर्तन में देखिए इस तरीके से रख लेती हूँ परथन लगाने के लिए। हमारे यहाँ परथन बोलते हैं, आपके यहाँ का क्या बोलते हैं आप लोग बताना ज़रूर। और ये मैं अभी दिखा रही हूँ कि सुबह सुबह मेरा घर देखिए बिल्कुल कैसे बिखरा हुआ है, क्योंकि रात को बाबू जो चीज़ जहाँ फेंक देती है फिर वो चीज़ वहीं रहती है, सुबह सारा उठाना पड़ता है। सुबह सुबह बहुत सारे काम हो जाते हैं। और फिर मैंने दिन में वीडियो शूट नहीं किया था और ये शाम की वीडियो है चार बजे की। बाबू मेरी ये बिस्तर लगा के अपना और यहाँ नीचे आके सो गई थी। ये कह रही थी कि आ, मतलब दोपहर में दो दो ढाई बजे के आसपास मेरे साथ ही सोई, तो मैं सो गई। ये उठ करके आके यहाँ पे फ़ैन चला के इस रूम में सो गई। और यहाँ सोने के बाद इसने क्या किया कि ब्लैंकेट भी ओढ़ने के लिए ला दी, तो मतलब तकिया भी ला दी और ये अपनी जो तौलिया उसकी है उसको बिछा के सो गई। तो मैंने पूछा तो कह रही थी मम्मा मैं ना वहाँ पे अपने बच, मतलब बच्चों के साथ मैं वहाँ सो गई थी और मैंने सारा फोल्ड करके अब बेडरूम में रख दिया है। उसके बाद ना फिर जाऊंगी बेडरूम में, वहाँ पे बाबू दिन में पढ़ाई की थी थोड़ा सा, तो वहाँ पे मतलब नीचे बैठा के पढ़ाई थी बिछा करके, तो उसको भी उठाना है। सारी चीज़ें मतलब फैली ही रहती हैं पूरे दिन। और उसके बाद सारी जो इनकी बुक हैं और मतलब पेंसिल कलर सारे साथ में ही होते हैं, तो सबको उठा के रखूँगी। और उसके बाद बाबू सोई है, उसको भी जगाना है। और अभी बज रहे हैं पाँच। उसके बाद सब मतलब देखिए ये अपने ड्रेस भी ना सारा फेंक देती है नीचे, सारी चीज़ें ला ला के। और देखिए सोई है तो अब जगा रही मैं इसको, मतलब जगा रही तो देख तकिया को नीचे फेंक के और ढक दे रही है, बिल्कुल कह रही है मुझे नहीं उठना है, मुझे नहीं उठना है। तो बच्चों का ड्रामा होता रहता है। तो मैं सोच रही कि अब चलो उठ गई है, मतलब उठ जाएगी, लेकिन उठती नहीं है। ये क्या करती है, कहती है भी मैं फ़ोल्ड कर रही तो कहती है मम्मा नहीं मुझे उड़ा दो, मैं नहीं उठूँगी, मुझे भी और भी सोना है, और भी सोना है। तो शाम हो रही है तो बच्चों को जगा देना चाहिए, तो जिद कर रही है और भी सोने के लिए। देखिए कैसे पैर पटक रही है। तो फिर से मैं इसको ना दोबारा से उड़ा दूँगी और फिर कहती हूँ सो जाओ, लेकिन सोती नहीं, क्योंकि एक बार तो नींद टूट गई तो सोएगी नहीं। और मैं ये दिखा रही तो कह रही मुझे मत दिखाना फ्रेंड लोगों को, मुझे नहीं देखना है फ्रेंड लोगों को। और ये जो रेड रेड दिख रहा है ना, ये बाबू ने पेन पेन का जो नोक होता है ना उसको निकाल करके रख दी थी, तो सारे बेडशीट में और ये ब्लैंकेट वो चद्दर है इसमें सब लग गया है, तो बिल्कुल छूटता ही नहीं है। बहुत कोशिश की छुटाने का, लेकिन नहीं छूटता है, तो कोई बात नहीं। और मैं फिर से दोबारा जगा रही हूँ तो वही कह रही कि चॉकलेट दे दो, तो मैंने कहा फ्रेंड लोगों से मांग लो, जब भी सो के उठेगी ना तो चॉकलेट चाहिए इनको।
और ये देखिए फिर मैं इतना सारा चॉकलेट और बिस्किट सब बर्थडे पे मिला हुआ है तो मैं ऊपर कबर्ड में रखती हूँ ताकि एक बार में ही सारी चीज़ें इनके अंदर ना जाएँ। वही दे रही थी और फिर मैं आ गई थी किचन में क्योंकि ये सो के उठ गई तो कह रही कि मम्मा आ, मुझे तो खानी है मैगी। तो मैगी बन रही है और यहाँ पे शाम को मैंने बनाने के लिए दाल भिगा दिया है, पूरी बनाऊंगी, dal ki puri. हमारे यहाँ इसको dal ki puri बोलते हैं, आपके यहाँ बनती है या नहीं? इसको ना महाराष्ट्र में पूरन पोली बोलते हैं। इसमें वो डाल के गुड़, मतलब गुड़ या चीनी कुछ भी डाल के बनाओ पूरन पोली तो बनती है। और मैं दिखा रही कि मेरा ना ये कान का निकाल दिया है, मेरा कान पक गया था उस दिन रक्षाबंधन के दिन, आर्टिफिशियल पहन लिया था साड़ी पहनने के साथ, तो इस वजह से मतलब थोड़े से एक घंटे में ही पक गया था, इस वजह से निकालना पड़ा है मेरा कान का। और उसको इस तरीके से छौंक देते हैं भुनने के लिए ना। ये जो दाल होती है इसको तेल डाल के सरसों का थोड़ा सा उसमें मेथी डालेंगे, उसके बाद दाल को डाल करके दाल डाल के भून देंगे, उसमें थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और नमक डाल के स्वाद अनुसार उसको थोड़ी देर पाँच मिनट तक भूनेंगे। उसके बाद ना उसमें थोड़ा सा पानी, मतलब दाल के बराबर पानी तैरना चाहिए, ज़्यादा ऊपर नहीं होना चाहिए। और पानी डाल करके फिर उसको ढक करके तीन चार सीटी दिला देंगे। उसके बाद ना ये दाल बिल्कुल अच्छे से पक जाती है और एक तरफ मैगी भी बन रही है, वही मैं इंतज़ार कर रही कि चार पाँच मिनट हो जाए, पक जाए, तो फिर इसमें थोड़ा पानी डाल करके और इसको ढक दो, फिर पक जाए। तो इस तरीके से थोड़ा सा पानी डालते हैं, देखिए बिल्कुल इतना सा पानी कि ताकि लास्ट तक दाल जब तक उतारने का टाइम आए तो बिल्कुल एकदम पानी सूख जाए और ये सूख भी जाता है। तो देखिए मैं अब इसको ना कुकर को ढक्कन लगा करके बंद कर दूंगी। और ये पूरी जो बनती है ना, मुझे लग रहा था कि ज़्यादा पानी, इसलिए मैं दो चम्मच पानी निकाल दी उसमें से। बहुत टेस्टी लगती है सब्जी के साथ, आलू गोभी की सब्जी हो या आलू मतलब परवल की हो या फिर सोयाबीन, कुछ की भी सब्जी, मतलब बहुत टेस्टी लगती है। और अब ये दाल हो गई है, देखिए मैं दिखा रही इस तरीके से, देखिए बिल्कुल सूख गई है। और इसको पीसना रहता है ना बिल्कुल गर्म हो तभी, और अगर आपको सिलबट्टे पीसना है तो गरम गरम में पीसना रहता है, और अगर आप मिक्सर में पीसना चाहो तो थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब पीस लो, मिक्सर में भी बहुत अच्छे से पीस जाता है। और इसकी पूरी बहुत टेस्टी लगती है। और मैं पूरन पोली भी बना के दिखाऊंगी, क्योंकि जब मैं ना वहाँ पे नासिक में होती थी तो वहाँ पे पूरन पोली मैंने बनाना सीख लिया था और बहुत अच्छी लगती है। सेम इसी तरीके से बनती है, बस इसमें नमक पड़ता है और मेथी नहीं पड़ता है, मतलब इसमें नमक और मेथी पड़ता है। और पूरन पोली में सिर्फ दाल को मतलब बॉयल करके और फिर इसको पीस करके इसमें गुड़ मिलाते हैं, मतलब सेम चीज़ वही है बस। और जब ये गरम गरम है ना तो मैं ना इसको ना करछी से इसको इस तरीके से मैश कर ले रही, तो ये पका हुआ है ना तो पूरा एकदम पिस जाता है। तो ना मिक्सर में ना तो फिर सिलबट्टे में पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मुझे, ये गरम गरम रहता है तो इस तरीके से भी हो जाता है बिल्कुल।
और यहाँ पे अब मैं आ गई हूँ लोबिया काटने। भैया सब्जी वाले भैया आए थे ना, तो अभी मैंने लोबिया लिया, बिल्कुल ग्रीन ग्रीन और ताज़ी है, तो इसको देख करके अच्छे से काट लूँगी। और मैं इनसे पूछ रही हूँ कि मतलब आज लोबिया लिया है, यही सुबह बना के दूँगी, सही रहेगा ना? तो बोल रहे हैं हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, बना देना, जो बना देना सब ठीक है। तो इसको बड़े ध्यान से देख करके काटना होता है, क्योंकि नहीं इसमें ना कीड़े होते हैं बिल्कुल। तो लोबिया को ना मैं जब मतलब दिन होता है, उजाला रहता है या फिर बहुत लाइट होती है तभी काटती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह फिर जल्दी होती है तो इसको काटना बड़ा मुश्किल होता है। तो इसको काटने में थोड़ा टाइम देना पड़ता है, तो टाइम दे करके इसको काटना चाहिए। जो लोग भी मतलब लोबिया को लेते होंगे किसी भी सीज़न में तो देख करके काटें, क्योंकि बहुत ख़तरनाक है ये। और मेरे पीछे प्लेट पड़ी थी, बाबू खा करके कुछ वहीं पे रख दी थी, मैं दे अभी देखी तो उसको उठा करके वहाँ पे रख दी और इसको धीरे धीरे काट लूँगी। और अब मैं साढ़े सात हो गया है, आ गई हूँ किचन में और अब बनाऊँगी नमक वाली पूरन पोली। आप पूरन पोली भी इसको बोल सकते हैं, हमारे यहाँ dal ki puri बोलते हैं। बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और इसको बनाने के लिए देखिए मैंने एक लोई ली है और उसमें भर करके इसको चारों तरफ से घुमा करके इस तरीके से बंद कर लेना है और जो ऊपर का बचा हुआ आटा होगा उसको निकाल करके रख देंगे। और इसको दबा करके फिर इसमें एक सूखा आटा लगा करके इसको थोड़ा सा लोई को बड़ा कर लेंगे। ये इस बात का ध्यान रखना है, बिल्कुल नरम हाथ से, सब कुछ नरम हाथ से करना है। इसको बेलना भी है और इसको बनाना भी है, लोई तक भरने तक सब नरम हाथ से, और बिल्कुल अच्छा एकदम फूला फूला बनेगा ये देख लीजिए आप लोग। और बहुत टेस्टी बनती है। अगर जिसको भी खाना हो, अगर मेरे नज़दीक है आस पास रहता और मेरी वीडियो देखता हो तो पक्का मतलब मुझे बताना, मैं बना के खिलाऊंगी। क्योंकि ये ना हर तरफ मतलब हर जगह नहीं बनती है, ये बस यूपी बिहार में ज़्यादा बनती है।
और यूपी में वो भी मतलब पूर्वांचल साइड में, पश्चिमी यूपी में नहीं बनती है, मुझे जहाँ तक पता है, वहाँ पे बहुत कम लोग जानते होंगे इसको। तो मतलब अब इसको मैं ना घी से मतलब सेक लूँगी अच्छे से, एक तरीके से कह लीजिए कि ये मतलब दाल का पराठा भी है। और इसी तरीके से मैं सारा बना लूँगी। और देखिए जब ये फूलेगा तब आप लोग देखना इसको। और देखिए ये इस तरीके से फूला फूला बनता है, बिल्कुल सारी पूरी मतलब इसी तरीके से फूल जाती है, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। आप लोग भी ट्राई करना पक्का, और आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ खाने के लिए। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching, bye bye, see you, take care.